Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज के वीडियो में हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये पोशाक बनाएंगे। ये देखिए, ये समर्स के लिए बहुत इजी, बहुत आसानी से बनने वाली और बहुत ही कंफर्टेबल ड्रेस है। आप आसानी से इसे बना लेंगे। किसी भी साइज़ के गोपाल जी के लिए आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी और इसे बनाना भी बहुत ईजी और पहनाना भी बहुत आसान है। सो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Amriti fashion villa fifty, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं गोपाल जी के लिए ये ब्यूटीफुल सी कंफर्टेबल सी समर ड्रेस। ये देखिए, सबसे पहले तो हमने यहाँ पे ये फैब्रिक ले लिया है। ये हमने अस्तर का फैब्रिक लिया है। हम सात नंबर के kanhaji के लिए बना रहे हैं। यहाँ पे हमने दस इंच लंबाई और साढ़े पाँच इंच चौड़ाई का ये फैब्रिक लिया है। सबसे पहले हम ये लंबाई देखेंगे सभी साइजेस के लिए। तो देखिए, ज़ीरो साइज़ के लिए रखनी है साढ़े छः इंच, एक नंबर के लिए सात इंच, दो नंबर के लिए साढ़े सात इंच, तीन नंबर के लिए आठ इंच, चार नंबर के लिए साढ़े आठ इंच, पाँच नंबर के लिए नौ इंच, छः नंबर के लिए साढ़े नौ इंच, सात नंबर के लिए दस इंच, आठ नंबर के लिए साढ़े दस इंच, नौ नंबर के लिए ग्यारह इंच और दस नंबर के लिए बारह इंच। ऐसे ही आप, सॉरी ये बारह नहीं, यहाँ पे साढ़े ग्यारह इंच रहेगा दस नंबर के लिए, मैंने गलती से बारह इंच लिख दिया है। और ऐसे ही आप क्या करें, half half inch half half inch बढ़ाते चले जाएं सभी साइजेस में। अब हम इसकी ये चौड़ाई देख लेते हैं। तो ज़ीरो साइज़ के लिए रखनी है तीन दशमलव सात पाँच इंच। अब तीन दशमलव सात पाँच इंच क्या होता है देख लेते हैं। ये देखिए, ये है साढ़े तीन इंच और ये है चार इंच। तो साढ़े तीन और चार इंच के बीच में हो जाएगा हमारा तीन दशमलव सात पाँच इंच ये हिस्सा। और जीरो साइज़ के लिए रहेगा तीन दशमलव सात पाँच इंच, एक नंबर के लिए चार इंच, दो नंबर के लिए चार दशमलव दो पाँच इंच, तीन नंबर के लिए साढ़े चार इंच, चार नंबर के लिए चार दशमलव सात पाँच इंच, पाँच नंबर के लिए पाँच इंच, छः नंबर के लिए पाँच दशमलव दो पाँच इंच, सात नंबर के लिए साढ़े पाँच इंच, आठ नंबर के लिए पाँच दशमलव सात पाँच इंच, नौ नंबर के लिए छः इंच और दस नंबर के लिए छः दशमलव दो पाँच इंच। ऐसे ही ये दशमलव दो पाँच इंच, दशमलव दो पाँच इंच बढ़ता चला जाएगा, चाहे आप जितने साइज़ तक चले जाएँ। तो हमने यहाँ पे ये फैब्रिक ले लिया है। ये हमने कॉटन में अस्तर का फैब्रिक लिया और सेम मेजरमेंट का हमें एक पीस और चाहिए, क्योंकि हमने यहाँ पे अस्तर का फैब्रिक लिया है। ये देखिए, मेरा हाथ दिख रहा होगा, तो जब मैं इसे डबल कर दूँगी तो फिर ये मेरा हाथ नहीं दिखेगा। अगर आप प्योर कॉटन का फैब्रिक लेना चाहते हैं तो वो तो और अच्छा है, आप ले सकते हैं उसे। अगर आप सिंगल भी रखते हैं, जैसे मैंने डबल पीस लिया है, सिंगल पीस में भी बनाएंगे तो भी बहुत आसानी से बन जाएगा। अब देखिए, ये है हमारी लंबाई वाली साइड, तो हम इसे यहाँ से एक बार फोल्ड करेंगे और एक बार और फोल्ड करेंगे। हमें दो बार फोल्ड करना है।
और दोबारा दोबारा जब हम फोल्ड करेंगे तो यहाँ से थोड़ा सा ऐसे रखेंगे, हल्का सा। ये देखिए इतना हमने एक्स्ट्रा रखा है। अब हमें इसे कट करना है, तो देखिए कैसे कट करेंगे। हमें यहाँ से ऐसे कट करना है, यहाँ से ऐसे, बस थोड़ा थोड़ा कट कर देना है। ये हमने इधर से कट कर दिया और ये हमने इधर से भी कट कर दिया। बस बहुत ही आसान सा तरीका है। मैं खोलूँ तो ये कुछ इस तरह का आएगा कट करने के बाद। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले तो हम यहाँ पे एक सिलाई लगाएंगे और यहाँ पे एक सिलाई लगाएंगे। तो चलिए लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने दोनों साइड सिलाई लगा दी। अगर आप सिंगल पीस ले रहे हैं तो यहाँ पे आप ऐसे फोल्ड करके सिल सकते हैं, ऐसे फोल्ड करके सिल दें। सिलाई लगाने के बाद हम क्या करेंगे, इसे पलट देंगे। ये देखिए ये हमने पलट दिया। अब हमें क्या करना है, हमने यहाँ पे रेड कलर में रिबन लिया है, हम इसका यूज़ करेंगे। ये देखिए ये हाफ इंच का रिबन है, आपको ईजिली मार्केट में मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ से यहाँ तक हम लगाएंगे। इसे हमें लॉक करना है, तो कैसे लॉक करना है आप देखिए, यहाँ से ये ऐसे करके सिलाई लगानी है। और इधर भी हम, आप क्या करें, इसे ऐसे सीधा करके और फिर सिलाई लगा दें, कोई दिक्कत नहीं होगी लगाने में। ये देखिए यहाँ से ऐसे करके और इसे डायरेक्ट लगाते चले जाएंगे। आप वी के चक्कर में ना पड़ें कि यहाँ पे हमारा ऐसा शेप आए, हमें ऐसा कुछ शेप नहीं चाहिए, बस हम यहाँ से यहाँ तक लगा लेंगे। चलिए इस साइड और इस साइड दोनों साइड लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे ये रिबन से लॉक कर दिया। अब हमें क्या करना है, हमें रिबन को देखिए यहाँ से ऐसे करके लगाना है ये साइड, और ऐसे करके लगाते हुए आएंगे और यहाँ से थोड़ा सा एक्स्ट्रा इतनी दूर तक सिलाई लगा लेंगे और यहाँ से कट कर देंगे। सेम ऐसे हमें यहाँ पे भी लगाना है, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी। चलिए हम चारों साइड लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे रिबन लगा दिया है। इसे बनाने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, बहुत सिंपल और इजी सा तरीका है। अब हम क्या करेंगे, इसे यहाँ पे रखेंगे ऐसे और यहाँ से एक सिलाई लगाएंगे। चलिए लगा लेते हैं, फिर दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ एक साइड सिलाई लगा दी, एक साइड से अभी ये हमारा खुला हुआ ही है। अब हमें यहाँ पे इलास्टिक लगाना है, तो हमने ये इलास्टिक ली हुई है। इसमें से हम छः इंच कट करेंगे सात नंबर के kanhaji के लिए, और सभी साइज़ के लिए पहले आप मेज़रमेंट देख लें। देखिए ज़ीरो साइज़ के लिए हमें चाहिए ढाई इंच लंबाई का इलास्टिक, एक नंबर के लिए तीन इंच, दो नंबर के लिए साढ़े तीन इंच, तीन नंबर के लिए चार इंच, चार नंबर के लिए साढ़े चार इंच, पाँच नंबर के लिए पाँच इंच, छः नंबर के लिए साढ़े पाँच इंच, सात नंबर के लिए छः इंच, आठ नंबर के लिए साढ़े छः इंच, नौ नंबर के लिए सात इंच और दस नंबर के लिए साढ़े सात इंच। इतनी लंबाई का आप इलास्टिक ले लें। और इसे देखिए इसमें से मैं छः इंच कट करके और यहाँ से हमें लगाना है एकदम सेंटर से। ये देखिए एकदम बीच का हिस्सा ये है, इन दोनों के सेंटर से हमें लगाना है और यहाँ से ऐसे हम खींच के और सिलाई लगाएंगे और इस साइड भी लगा देना है और इस साइड भी लगा देना है। इसलिए हमने अभी इसे एक साइड से ही सिला है, दोनों साइड से नहीं सिला है। चलिए हम इलास्टिक लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ बीच से इलास्टिक लगा दी है दोनों साइड। अब हम क्या करेंगे, फिर से इसे ऐसे उल्टा कर लेंगे और उल्टा करने के बाद अब ये जो हमारी दूसरी साइड बच गई है ये वाली, इधर भी हम एक सिलाई लगा देंगे। चलिए लगा लेते हैं, फिर दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए ये हमने यहाँ पे दोनों साइड से सिलाई लगा दी। अब इसे हम सीधा कर लेंगे। ये कुछ इस तरह से आएगा। अब देखिए आपको शेप पता चल रहा होगा, ये गोपाल जी के पैर पे आ जाएगा और ये हिस्सा ऐसे हम ऊपर बांध लेंगे। चलिए मैं गोपाल जी को पहना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे गोपाल जी को पहना दिया है, कोई दिक्कत नहीं हुई है, बहुत ही आराम से हो गया है। और फिटिंग देखें कितनी अच्छी आई है। और मैं फ्रंट से भी दिखा दूँ, फ्रंट से देखिए कुछ इस तरह का है। तो इसे बनाने और पहनाने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। इसे बनाना और पहनाना दोनों ही बहुत ईजी है गाइस। आशा करती हूँ कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। सो फ्रेंड्स, अब मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।